विदेशी बाजारों में गिरावट का रुख बने रहने से घरेलू बाजारों में खाद्य तेलों में गिरावट देखने को मिली है। मूंगफली, सोयाबीन और पामोलिन तेल की कीमतों में गिरावट आई है। इसके अलावा सरसों तेल में भी नरमी का रुख देखने को मिला है। दरअसल पिछले हफ्ते शिकागो एक्सचेंज में साढ़े चार फीसद की बड़ी गिरावट देखने को मिली और जिसका असर घरेलू बाजारों पर पड़ा। हालाँकि इसका उतना असर बाजारों पर नहीं हुआ क्योंकि घरेलू स्तर पर खाद्य तेलों की सप्लाई कम है, जिसने भारी असर को कम करने का काम किया। सरकार ने खाद्य तेलों के आयात शुल्क में छूट दी थी, लेकिन उपभोक्ताओं को इस रियायत का पूरा फायदा नहीं मिल पा रहा। ऐसी स्थिति में सरकार को इसका इंतजाम करना चाहिए कि खाद्य तेल कारोबारी इसका लाभ उपभोक्ताओं तक पहुँचा सकें। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक सरकार को खाद्य तेलों की सप्लाई श्रृंखला को बनाए रखने में सोयाबीन, जीगम और सूरजमुखी तेल के आयात की सीमा को पूरी तरह से खत्म कर देना चाहिए। वहीं जानकारों का कहना है कि या फिर पहले की तरह पाँच फीसदी का आयात शुल्क लगा देना चाहिए। इसके अलावा सरकार को तिलहन उत्पादन बढ़ाने पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। मूंगफली की फसल कुछ समय में ही घरेलू पककर तैयार हो जाएगी और बाजारों में आ जाएगी और इसके चलते कारोबार फिलहाल मंदा देखने को मिल रहा है। वहीं सरसों के भाव अभी अधिक हैं और जिसके चलते खरीदारी कम देखने को मिल रही है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि खाद्य तेल की कीमतों में बहुत ज़्यादा फिलहाल गिरावट नहीं है, लेकिन विदेशी बाजारों में जो गिरावट आ रही है उसका असर घरेलू बाजारों पर कम होता दिखाई दिया है। Bureau report, market times TV.